हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप सब। मैं महक आप सबका स्वागत करती हूं आपके अपने चैनल Grain for brain में। दोस्तों, इंसान दुनिया में एक ऐसा प्राणी है जिसके सोचने समझने की शक्ति सभी प्राणियों में सबसे अच्छी होती है और लगभग हर इंसान को ये पता है क्या चीज़ उसके लिए सही है, क्या गलत है। लेकिन फिर भी हम उस चीज़ को छोड़ नहीं पाते जो चीज़ हमारे शरीर के लिए हानिकारक है। इसका सबसे बड़ा कारण है हमारे फाइव सेंसेस। इसीलिए कहा जाता है कि जिसने इन पांच इंद्रियों पर विजय पाली उसने दुनिया पर विजय पाली। लेकिन अगर ये इतना आसान होता तो आज हर एक इंसान सेहतमंद होता। मैं मानती हूँ कि ये आसान नहीं है, पर यकीन मानो ये नामुमकिन भी नहीं है। यहाँ मैं बात कर रही हूँ चीनी की और चीनी से बनने वाले चीज़ों की। इस चीनी का सबसे बड़ा सेवन हम चाय के रूप में करते हैं और चाय के साथ खाए जाने वाले तोश या बिस्किट्स के रूप में करते हैं। अब अगर आप किसी को चाय छोड़ने को बोलोगे तो वो बोलेंगे नहीं रे, तो फिर मैं बिस्किट्स और तोश किसके साथ खाऊंगा, हम तो चाय पीते ही इसके लिए हैं। एक तो चाय में चीनी और इन सब बिस्किट्स में भी चीनी। चाय और बिस्किट्स का नाता बहुत पुराना हो चुका है जिसे तोड़ना मुश्किल बन गया है, पर नामुमकिन नहीं है। जब आप चीनी से होने वाले नुकसान का बारीकी से आकलन करोगे और गहराई में जाके सोचोगे, अगर आपको आपके शरीर से बहुत प्यार है तो सच मानिए आप इसको छोड़ देंगे। ये आपको आपके जीवन के सामने एक छोटी सी चीज़ लगेगी। तो चलिए शुरू करते हैं। वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब और शेयर कर देना, साथ ही बेल आइकन भी प्रेस कर देना। दोस्तों, चीनी बनती तो हमारी प्राकृतिक चीज़ गन्ने से ही है। जब गन्ने के रस को उबाला जाता है तब उसका रस गाढ़ा होता जाता है तो गुड़ बनता है। उसमें वो सब चीज़ें रहती हैं जो एक शरीर मांगता है, potassium, magnesium, iron, calcium, zinc, vitamin. कितनी आसान प्रक्रिया है ये। तो क्यों इतनी अच्छी चीज़ को आगे जाके और रिफाइन करके शुगर बनाई जाती है जिसमें लगभग तेईस केमिकल जैसे सल्फर डाइऑक्साइड, फास्फोरिक एसिड आदि मिलाए जाते हैं जो इसे चमकदार क्रिस्टल फॉर्म में बदल देते हैं। और इतनी प्रोसेसिंग के बाद इसके सारे पोषक तत्व ख़त्म हो जाते हैं, बस एक ही चीज़ बचती है, वो है मिठास। जाहिर सी बात है ये सब किया गया होगा एक मोटा मुनाफा कमाने के लिए, क्योंकि ये और मीठी चीज़ों की तुलना में सस्ती पड़ जाती है और दिखती भी सुंदर है। और आज एक बहुत बड़ा बाज़ार है इन्हीं चीनी की बनी हुई चीज़ों का, जैसे मिठाई, केक्स, डेयरी प्रोडक्ट, बेकरी के आइटम्स और भी बहुत सारी चीज़ें। तो पूरी तरीके से बचना तो मुश्किल है ऐसी चीज़ों से, लेकिन कम से कम हम घरेलू स्तर पर तो इससे बच ही सकते हैं। आपने अक्सर बड़े बूढ़ों को कहते सुना होगा कि हमारे ज़माने में तो इतनी बीमारियां नहीं होती थी, पता नहीं अब की जनरेशन को क्या हो गया है, कुछ काम नहीं होता, वो एनर्जी ही नहीं है। तो आपको पता है शुगर का कंजम्पशन इस देश में लगभग डेढ़ से दो सौ साल पहले ही हुआ है। इससे पहले गुड़ का ही इस्तेमाल किया जाता था। चाय या कॉफ़ी भी हमारे देश के वातावरण के अनुकूल नहीं है। भारत का अधिकांश हिस्सा गर्म रहता है। चाय या कॉफ़ी की ज़्यादा ज़्यादा ज़रूरत यूरोपियन कंट्रीज़ या ऐसे देशों को होती है जो ठंडे रहते हैं।
ये बदलाव अंग्रेज़ों के भारत में आने के बाद ही हुआ। दूध वाली चाय, चाय में चीनी का इस्तेमाल, ये सब उन्हीं की देन है। चाय का अंग्रेज़ों ने भारत में उत्पादन 1836 में किया था। तब से भारतवासियों में सुबह शाम शुरू हुआ चाय का चलन और चाय में चीनी का चलन, तो फ़र्क तो पड़ेगा। अब बात करते हैं चीनी शरीर को कैसे नुकसान पहुंचाती है। हम जो कुछ भी खाते पीते हैं उससे प्राप्त वसा, कार्बोहाइड्रेट और प्रोटीन से ग्लूकोज बनता है। कार्बोहाइड्रेट से सबसे ज़्यादा ग्लूकोज बनता है जो स्वाद में मीठा होता है और ऊर्जा का सबसे बड़ा स्रोत है, जिससे हम एनर्जेटिक रहते हैं और काम कर पाते हैं। इसीलिए ग्लूकोज हमारे सारे शरीर में पहुंचना ज़रूरी है। फलों और सब्जियों से जो ग्लूकोज बनता है वो मोनोसैक्राइड है जो जल में घुलनशील है, यानी आसानी से पच जाता है। ग्लूकोज को सारे शरीर तक पहुंचाने के लिए हमारी पैनक्रियाज से इंसुलिन नाम के हार्मोन का सैक्रेशन होता है, जिससे ग्लूकोज आसानी से सारे शरीर में पहुंच जाता है। यानी यहाँ इंसुलिन हार्मोन और ग्लूकोज का तालमेल काफ़ी अच्छा रहता है। वहीं हम अगर शुगर से बनी चीज़ों का ज़्यादा इस्तेमाल करते हैं, जो एक अपाचक पदार्थ है, इसको पचाने के लिए और सारे शरीर में इसे पहुंचाने के लिए शरीर में इंसुलिन की मात्रा बढ़ जाती है और लगातार ज़्यादा चीनी युक्त पदार्थ खाने से इंसुलिन का स्तर बढ़ता जाता है और इस हार्मोन के प्रति आपका शरीर असंवेदनशील हो जाता है, यानी ज़्यादा रिस्पॉन्स नहीं करता है, शरीर में ग्लूकोज ज़्यादा बनने लगता है। अब आपका शरीर ठीक से इंसुलिन बनाना बंद कर देता है और आप डायबिटीज़ का शिकार हो जाते हैं और ब्लड में शुगर का ये बढ़ता लेवल आपके दूसरे अंगों पर भी असर डालना शुरू कर देता है, जिसकी वजह से heart attack, nerve damage, kidney की खराबी, अंधापन और संक्रमण जैसी बीमारियां अपना घर कर लेती हैं। चीनी के बारे में इतना सब सुनने और देखने के बाद कभी-कभी दिल में यह ख्याल आता है कि बहुत सारे लोग तो बहुत चाय पीते हैं, वो भी चीनी युक्त, तो वो मोटे क्यों नहीं होते हैं। ऐसे लोग अक्सर आप उस फील्ड में देखोगे जो बहुत मेहनती होते हैं, जो लेबर वर्क करते हैं। उसमें क्या होता है, उन लोगों में जितनी भी एनर्जी का सोर्स हो, चाहे वो किसी भी चीज़ से हो, वो इस्तेमाल हो जाता है। वो लोग काफ़ी हार्ड वर्क करते हैं, तो शुगर के अपचन की वजह से जो मोटापा है वो उनमें नहीं आ पाता। जबकि आप मैं जैसे काफ़ी लोग अब मेहनती काम कम करने लगे हैं, जिससे ऐसी चीज़ें जो अपच का कारण बने वो जल्दी असर डालती हैं और हम मोटापे का शिकार जल्दी हो जाते हैं। अब बात करते हैं कि अगर शुगर नहीं तो फिर क्या, तो इसके बहुत सारे अल्टरनेटिव हमारे पास हैं, जिसमें सबसे ऊपर गुड़ आता है। आजकल बाज़ार में ऐसे गुड़ मिलते हैं जिन्हें चाय या दूध में डालकर लिया जाता है। गुड़ अपने आप में एक ऐसा पदार्थ है जो आपका वज़न कम करने में आपकी मदद करता है। वैसे एक बात जो मैंने खुद पर आजमाई है वो है दूध वाली चाय छोड़ देना। वैसे तो चाय ही छोड़ देनी चाहिए, पर ये इतना आसान नहीं है क्योंकि इससे सर दुखने जैसी समस्याएं हो सकती हैं, क्योंकि चाय में कैफ़ीन है। तो क्या करें, हमें पानी वाली चाय में गुड़ डालकर उबालकर पीना चाहिए। चाय भी पत्तियों वाली उपयोग करें तो ज़्यादा अच्छा, नहीं तो थोड़ी सी चाय और थोड़ी सी पत्तियों वाली चाय का उपयोग करें।
इससे एक महीने में ही आपके शरीर का वजन तो कम होगा ही, साथ ही आपका ब्लड लेवल भी बढ़ेगा और स्किन भी ग्लो करेगी और भी कई सकारात्मक बदलाव आएंगे। गुड़ का चयन बहुत संभल कर करें। बाज़ार में 30 से 40 रुपए किलो बिकने वाला गुड़ प्योर नहीं होता, उसमें चीनी मिली रहती है, क्योंकि गन्ने के भाव के हिसाब से इतने कम में गुड़ मिलना नामुमकिन है। इसीलिए गुड़ का इस्तेमाल हर मीठी चीज़ में किया जा सकता है। इसके अलावा भी काफ़ी नेचुरल स्वीटनर हैं, जैसे कोकोनट sugar, डेट sugar, धागे वाली मिश्री, हनी, स्टीविया। गुड़ और मिश्री को छोड़कर बाकी सब नेचुरल स्वीटनर थोड़े महंगे पड़ते हैं, पर अगर हम अफोर्ड कर सकते हैं तो ये भी बहुत अच्छे अल्टरनेटिव हैं। डेट sugar और कोकोनट sugar को दूध, मिठाइयों और केक में डाला जा सकता है। तो दोस्तों, I hope अब आप समझ गए होंगे कि हमें क्या चुनना है। वीडियो अच्छा लगे तो सब्सक्राइब और शेयर।